अगर स्वाकता आप सभी कैं शूडूब चैनल सरकारी लोग पे दोस्तो यूपी बोर्ड रिजल्ट आ चुका है उसी के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप क्लाश 10 और क्लाश 12 का रिजल्ट किस तरीके से चेक कर सकते हैं दोस्तो अगर आप हाई स्कूल या इंटरमेडियेट यूपी बोर्ड का रिजल्ट चेक करना चाहते तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखेगा ताकि पूरी जानकारी आप अच्छे से समझ सके तो चलो दोस्तो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का आप वीडियो प्लोड करूँगा उसकी जानकर मिलेगी आपको सबसे पहले तो चलो दोस्तो वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं किसी भी सर्च इंजर में आप सर्च कर दीजेगा यूपी बोर्ड रिजल्ट उसके बाद जो सबसे ओपर रिजल्ट आ रहा है यूपी बोर्ड है result announced on तो आ यह वी announced हो चुका है, इस पर किलिक करके आप 12th का रिजल्ट चेक कर सकते हैं, conflict 10 का result देखना चाहते हैं तो इस पर कलिक करके आप चेक कर सकते है,अगर इनके तढ़रु आप चेक नहीं कर पा थो इन्होंने special server भी दिय हुए है, इन server kे through भी आप आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं काफी लोट चलो राइस साइट पे तो आप सर्वर 1 के थ्रू भी चेक कर सकते हैं और इन पे क्लिक करके भी आप चेक कर सकते हैं 12 का यहां से इस पे क्लिक करके कर सकते हैं और 10 का इस पे क्लिक करके कर सकते हैं आप जैसे इसी को खोड़ लेते हैं क्लाश 12 चेक करने के लिए इस पे क्लिक कर लेते हैं और 10 का अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इस पे आप क्लिक कर लीजेगा तो 12 का लिंक ओपन हो रहा है तो यहां पर roll number डालिएगा क्लाश 12 का जो admit card में आपको दिख जाएगा या आपका जो question paper उसमें भी दिख जाएगा roll number यहां पर डाल दिए 12 का और यहां पर school code डाल दीजेगा admit card में आपको school code दिख जाएगा यह capture out यहां पर डालके submit पर click करके क्लाश 12 का रिजल्ट चेक कर सकते हैं तो यहां पर click कीजेगा और उसके बाद इस तरीके से open होकर आजाएगा यहां पर roll number डालिए यह capture out यहां पर डालके submit पर click करके क्लाश 10 का रिजल्ट चेक कर सकते हैं इसका डायर्क लिंक में नीचे description box में डाल देंगो जब आपस click कर वो सीधा आप चेक कर सकते हैं क्लाश 10 का और क्लाश 12 का रिजल्ट उम्मीद है दोस्तों वीडियो आज के आपको पसंद आई होगी वीडियो अगर आज के आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए